यदि एक काल्पनिक रेखा द्वारा पूरे पृथ्वी को क्षैतिज रूप से यानी हॉरिजॉन्टली दो बराबर भाग में बांट दिया जाए तो उस वृत्तीय रेखा को भूमध्य रेखा Equator कहेंगे। इस प्रकार Equator पृथ्वी को दो बराबर भागों में उत्तर एवं दक्षिण के रूप में विभाजित करता है। Equator के ऊपरी भाग को उत्तरी गोलार्ध नॉर्दर्न हेमिस्फेयर तथा दक्षिणी भाग को दक्षिणी गोलार्ध सदर्न हेमिस्फेयर कहते हैं। Equator को शून्य डिग्री माना गया है क्योंकि यह मध्य में है। पृथ्वी के सबसे ऊपरी बिंदु को उत्तरी ध्रुव North Pole तथा पृथ्वी के सबसे दक्षिणी बिंदु को दक्षिणी ध्रुव South Pole कहते हैं। उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा को पृथ्वी का अक्ष यानी Axis कहते हैं। पृथ्वी इसी Axis को केंद्र बनाकर घूमती रहती है।